गाजा में हमास की कमर तोड़ चुकी इजरायली सेना ने अब लेबनान को शमशान बनाने की तैयारी कर ली है। इजरायली सेना ने लोगों को चेतावनी दी कि वो जितना जल्दी हो सके हिज्बुल्लाह के ठिकानों से दूर चले जाएं। इसके बाद इजराइल ने जो बमबारी की उसकी लाइव तस्वीरें भी सामने आने लगी। लेबनान में जब इजराइल की मिसाइल गिरी तब क्या मंजर था, आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। लेबनान में इस ब्लास्ट के बाद पूरे इलाके में धुआं धुआं नजर आने लगा, लेकिन इजराइल यहीं नहीं रुका। हिज्बुल्लाह के ठिकानों को ढूंढ ढूंढ कर उस पर अटैक किया गया। इजराइल अटैक की एक और तस्वीर देखिए, यहाँ भी इजराइल की विध्वंस मिसाइल गिरती है और कैसे तेज धमाका होता है, इसकी तस्वीरें आप देख सकते हैं। दरअसल हिज्बुल्लाह हमास के समर्थन में इजराइल पर हमले कर रहा था, जिसके बाद इजराइल ने ठान ली कि अब वो लेबनान में हिज्बुल्लाह के ठिकानों को भी ठीक वैसे ही शमशान बनाएगा जैसे गाजा में आतंकी संगठन हमास के ठिकानों को बनाया है। इसके बाद इजरायली आर्मी लेबनान में हिज्बुल्लाह के ठिकानों पर मौत बनकर टूटी और एयर स्ट्राइक कर ताबड़तोड़ मिसाइलें गिराई, जिसके बाद लेबनान दहल उठा। इधर इजराइल के हमलों की वजह से लेबनान में हाहाकार मचा हुआ है। लोग अपना घर बार छोड़कर सुरक्षित जगहों पर भाग रहे हैं। ये तस्वीरें लेबनान में ट्रैफिक की हैं। दक्षिणी लेबनान छोड़ने वालों की संख्या इतनी ज्यादा हो गई है कि अब रास्ते में कई किलोमीटर लंबे जाम भी लग गए हैं। ये तस्वीरें सिडोन शहर की हैं। यहाँ जान बचाकर भाग रहे लोग ट्रैफिक जाम में फंस गए हैं। इधर इजराइल की सेना ने लेबनान के लोगों को धमकी भी दे दी है। एक ऑडियो कॉल में I D F के प्रवक्ता डैनियल हंगरी ने ऐलान किया कि उनकी सेना जल्द ही हिज्बुल्लाह पर और घातक हमले करने जा रही है। I D F ने लोगों से कहा है कि अगर उनके घर हिज्बुल्लाह के ठिकानों के आसपास हैं तो उसे तुरंत छोड़ दें। I D F की चेतावनी के बीच लोग अब घरों से भाग रहे हैं। तो एक तरफ लेबनान पर ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं तो दूसरी तरफ I D F ने फोन पर धमकी दी है और लोगों को ये हिदायत दी है कि अगर आपका घर हिज्बुल्लाह के ठिकानों के आसपास है तो आप अपना घर छोड़कर सुरक्षित जगह पर चले जाएं।
Zee News.